हेलो बच्चों, आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आपने इंग्लिश क्लास का फर्स्ट लेसन जो मैंने आपको करवाया था वो आपने पढ़ लिया होगा और उसमें कुछ अगर आपको डाउट्स हैं तो आप अपने ग्रुप में कमेंट्स डाल सकते हो, पूछ सकते हो। अब हम उस लेसन से आगे चलेंगे, हम उसकी एक्सरसाइज वर्कबुक में करेंगे। वर्कबुक आप लोगों ने ख़रीद ली होगी, मार्केट में अगर अवेलेबल है तो आप ख़रीद लो और नहीं ख़रीदी है तो आप ले लो, क्योंकि हम जैसे नाइन्थ में करते थे वही पैटर्न रहेगा और हमारी लेसन करने के बाद वर्कबुक में ही सारी एक्सरसाइजेज होंगी। तो अब हम वर्कबुक की फर्स्ट एक्सरसाइज पे चलते हैं, जो कि है read the extract and answer the questions. आपको पहले भी सीखा हुआ है कि लेसन में से ही तीन तीन चार चार लाइन का छोटा छोटा पैराग्राफ दिया जाता है और उसी में से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जो लेसन आपने अच्छे से अगर समझ लिया है तो उन क्वेश्चंस का आंसर देने में आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। फर्स्ट जो पैराग्राफ है उसका फर्स्ट क्वेश्चन है, for what did the residents of Tajnagar lobby. इसका मतलब है कि ताजनगर के जो रेजिडेंट्स थे, निवासी थे, उनको किस चीज़ की चाह थी और कब से थी। तो उनको आपने पढ़ा था लेसन में कि उनको ताजनगर के जो रेजिडेंट्स थे, निवासी थे, उनको क्या चाहिए था, रेलवे स्टेशन। तो फर्स्ट लाइन में इसका आंसर आ रहा है कि the residents of Tajnagar lobbied for a railway station in their village. ये इसका आंसर होगा। पीछे एक छोटा सा और क्वेश्चन जुड़ा हुआ है, how long. How long माना कब से उनको ये इच्छा थी। तो फर्स्ट फर्स्ट लाइन के जो तीन वर्ड्स चार वर्ड्स हैं, फॉर ट्वेंटी फाइव ईयर्स, तो वो उसका आंसर हो जाएगा for twenty five years the residents of Tajnagar lobbied for a railway station in their village. Second है, what did the village decide, village villagers decide. Villagers ने क्या डिसाइड किया और क्यों किया, पीछे वाई दे रखा है। तो इसका भी आंसर सेकेंड लाइन में है, the villagers decided to take matters into their own hands. मतलब विलेजर्स ने ये मैटर अपने हाथों में लेने का सोचा, डिसाइड कर लिया। लेकिन क्यों किया, इसका आंसर इससे पहले दिया हुआ है। क्यों ऐसा किया, क्योंकि उनकी डिमांड को पूरा नहीं किया। किसने, रेलवेज ने। तो when their demand was not met the villagers decided to take matters into their own hands. यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, ओन हैंड्स तक लिखेंगे तो दोनों का आंसर आ जाएगा।
थर्ड है how much money did they collect, उन्होंने कितने पैसे इकट्ठे किए। लास्ट लाइन है they pooled in 21 lakh rupees and built a railway station on their own. ये पूरा सेंटेंस है, लेकिन हमको पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि उन्होंने कितने पैसे, how much, सिर्फ हमको उसका जवाब देना है कि उन्होंने कितने पैसे इकट्ठे किए। तो पूल्ड का मतलब कलेक्ट ही होता है, तो हम लिखेंगे दे कलेक्टेड या दे पूल्ड भी लिख सकते हैं, they pooled in 21 lakh rupees. बस यहाँ तक हमको आंसर लिखना है, हमको पूरी पूरी एक्सट्रैक्ट में से निकालना है आंसर, ऐसा नहीं कि पूरी पूरी लाइनें उठा के लिख देनी है। सबको समझ में आ गए होंगे ये तीन क्वेश्चंस। अगले एक्सट्रैक्ट पे चलते हैं। उसका फर्स्ट क्वेश्चन है what shows the burning desire of the people to have a rail, have a station in the village. लोगों को स्टेशन अपने गांव में चाहिए था, ये कैसे, मतलब ये उनकी एक बर्निंग डिजायर थी, इस, ये किससे पता चलता है? किससे पता चलता है? मतलब जब उन्होंने रेलवेज ने उनकी डिमांड को पूरा नहीं किया तो उन्होंने खुद से ये मैटर अपने हाथ में लेकर और हर किसी व्यक्ति ने अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग पैसे कंट्रीब्यूट किए। मतलब उस गांव में कोई बहुत बड़े-बड़े अमीर लोग नहीं थे। इस गांव में बताया गया फर्स्ट लाइन में क्या है, इस गांव में रहने वाले ज़्यादातर अधिकांश क्या थे, फार्मर्स। फिर भी उन्होंने अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग पैसे इकट्ठे किए। तो क्या आएगा, everybody contributed according to their capacity ranging from 3000 rupees to 75,000 shows the burning desire of the people. ये आगे जो क्वेश्चन वाली लाइन ही हम जोड़ेंगे, है ना। Show rupees to 75,000 rupees shows the burning desire of the people to have a station in the village. Second question है what was the burning desire of the people. अब पूछ रहे हैं कि वो बर्निंग डिजायर क्या थी। फिर से आएगा the burning desire of the people was to have a railway station in their village. First, first line में है, but such was the burning desire to have a station in the village. ये आंसर है इसका। थर्ड है when did the construction of the station begin. Station का कंस्ट्रक्शन माना निर्माण कार्य कब शुरू हुआ, तो इसका आंसर हो जाएगा कब। व्हेन का मतलब क्या होता है, व्हेन जा, व्हेन जहां क्वेश्चन में आएगा वहां आंसर में क्या आना चाहिए, टाइम। तो इस पूरे पैराग्राफ में टाइम कहाँ आया है, समय की बात कहाँ हो रही है, लास्ट लाइन में जनवरी 2008 में कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ। तो क्या हो जाएगा, the construction of the station started in January 2008। ये तीन क्वेश्चंस आपके कंप्लीट हुए। थर्ड पैरा में आते हैं हम। इसके दो क्वेश्चन हैं, why did the villagers think that they should have a station in their village.
विलेजर्स का ऐसा सोचना क्यों था कि उनको उनके गांव में स्टेशन चाहिए? उन्होंने ऐसा क्यों सोचा? क्यों? क्योंकि देखो फर्स्ट फर्स्ट लाइन में ही दे रखा है कि बहुत सारे लोगों को गुड़गांव, गुरुग्राम, दिल्ली और रेवाड़ी है ना जाना पड़ता था। कुछ स्टूडेंट्स थे उनको कॉलेज जाना पड़ता था, किसी को किसी को बिजनेस के काम से जाना पड़ता था। तो इसीलिए उनके गांव में जो रेलवे लाइन क्रॉस होती थी लेकिन ट्रेन्स रुकती नहीं थी। क्यों नहीं रुकती थी? क्योंकि स्टेशन नहीं था। तो उनको अपने कामों को पूरा करने के लिए स्टेशन की, मतलब कामों को पूरा करने के लिए जहाँ जाना होता था तो ट्रेन में जाना होता था, उसके लिए स्टेशन की उनको ज़रूरत पड़ती थी। तो इसका आंसर क्या आएगा? The villagers thought that they should have railway station in their village to go to complete their needs या to go to Gurugram, Delhi and Rewari. Next question है, what was the response of the railways to the villagers demand? अर्थात जो विलेजर्स ने डिमांड करी कि हमें रेलवे स्टेशन चाहिए, तो रेलवेज ने क्या रेस्पॉन्स दिया, मतलब क्या जवाब दिया उनको? तो रेलवेज ने क्या किया? रेलवेज ने जवाब दिया, railways responded that they did not have funds, कि उनको स्टेशन बनाने के लिए उनके पास फंड्स नहीं है। फंड्स माना पैसों की कमी है। सेकंड लास्ट लाइन में आया ये, railways told us that they did not have funds. तो हम क्या लिखेंगे? The railways responded the villagers that they did not have funds. अब ये तीन जो हैं एक्सट्रैक्ट के मैंने आपको बताए, इस तरह के ही बारह तेरह जो हैं, लगभग तेरह हैं, वो आपके एक्सट्रैक्ट होंगे और इसी तरह से हमको क्वेश्चन के आंसर्स लिखते जाने हैं। वर्कबुक हमें इसी तरह से कंप्लीट करनी है। बीच में आपको स्कूल भी बुलाया जाएगा, आपकी वर्कबुक कंप्लीट होनी चाहिए, चेक होंगी। तो जैसा भी आगे हमारे पास नोटिस आता है, जैसा भी हमारे पास न्यूज़ आती है, हम आपको कन्वे करेंगे। तो ये हुआ आपका एक्सट्रैक्ट वाला क्वेश्चन। इसी तरह से आपको ये पूरा करना है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, वो है हाँ ट्रू फॉल्स। ट्रू फॉल्स मैं आपको सेंटेंस बोलती जाऊंगी, समझाती जाऊंगी और उनके आंसर्स आपके पास लिखे हुए आ जाएंगे। The government funded twenty one lakh twenty one lakh rupees to build the railway station. Government ने 21 लाख रुपए दिए रेलवे स्टेशन बनाने के लिए। ये वाक्य सही नहीं है क्योंकि गवर्नमेंट ने उन्हें एक रुपया भी नहीं दिया था और उन्होंने अपने पैसों से स्टेशन बनवाया था, इसीलिए ये क्या होगा? False. Majority of the people living in Tajnagar are businessman. इसमें लेसन में आया है कि majority of the people living in Tajnagar are farmers, तो ये भी क्या हो गया? False. The railway lines pass through Tajnagar village.
ताजनगर में से रेलवे लाइन क्रॉस होती थी, ये सेंटेंस ट्रू है। The roof of the highest building is chosen to install panels and battery, ये फॉल्स है। The roof of the highest building नहीं था, the roof of the sturdy building, sturdy house मतलब जिनकी घरों की छतें पक्की थी उनको चूज किया गया था, तो ये भी फॉल्स होगा। नेक्स्ट है MGP provides two LED lights and a mobile charging point to all paying households. हर घर को दो एलईडी लाइट और एक मोबाइल चार्जिंग पॉइंट दिया था एमजीपी ने, ये ट्रू है। The panels are installed in northern direction to capture as much sunlight as possible. इसमें सदर्नली आएगा, नदर्नली नहीं है, नॉर्दर्नली नहीं है, सदर्नली आएगा, तो ये भी फॉल्स है। नेक्स्ट है out of the thousand members of the library three three hundred are women. एक हज़ार अगर मेंबर्स थे लाइब्रेरी में, पलक्कड़ लाइब्रेरी के, तो उसमें से एक तिहाई अर्थात तीन सौ करीब स्त्रियां थी उसकी मेंबर्स, ये भी ट्रू है। The library arrange seminars to solve the problems of the women. Library जो वुमेन की प्रॉब्लम्स को, स्त्रियों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए वर्कशॉप, सेमिनार्स ऑर्गेनाइज करती थी, अरेंज करती थी, तो ये भी ट्रू है। Separate reading room for women was set up to give them safe space. स्त्रियों को अलग से रीडिंग रूम मतलब एक सुरक्षित स्थान दिया गया, अलग से रीडिंग रूम बनाकर दिया गया वहाँ पर, क्योंकि स्त्रियों की संख्या धीरे धीरे क्या हो रही थी, घट रही थी, इसीलिए उन्होंने ये स्टेप उठाया, ये भी ट्रू है। Through reading women would become more educated. Reading करके स्त्रियां जो हैं वो ज़्यादा एजुकेटेड माना ज़्यादा शिक्षित होंगी, आगे बढ़ेंगी, ये भी ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा fill in the blanks selecting the correct words from the brackets. अर्थात ब्रैकेट में से, तो हमको पहले ब्रैकेट वाले वर्ड्स का मीनिंग समझ लेना है। मैनेज माना व्यवस्था करना, स्टडी पक्के, रिसेंटली माना हाल ही में, और रीजन माना कारण। तो फर्स्ट वाला जो ब्लैंक है उसमें क्या आ जाएगा, स्टडी, सेकंड वाले में मैनेज, और थर्ड है that is the reason why our grandparents still live here but it was renovated recently. मतलब उस घर को हाल ही में रिनोवेट किया है, रिनोवेट माना उसका फिर से उसको ठीक ठाक करवाया है। नेक्स्ट जो है उसके चार वर्ड्स हैं, एनकरेज माना प्रोत्साहित करना, फॉर्मर माना पहले का, अपॉर्चुनिटी माना अवसर, और सपोर्ट माना साथ देना।
तो जो पैराग्राफ है उसमें the former chief minister of the state has decided, अर्थात पहले वाले चीफ मिनिस्टर ने ये डिसाइड किया टू सपोर्ट द यंग, अर्थात कम उम्र के बच्चे जो थे उनको सपोर्ट करने के लिए, who want to stand for the elections, जो कि इलेक्शंस में खड़े होना, चुनाव में खड़े होना चाहते थे। He has decided to encourage the youth, उन्होंने यंग बच्चों को, यूथ माना जो जवान कम उम्र के बच्चे हैं उनको एनकरेज किया by giving them an opportunity to serve the people, कि उनको अवसर प्रदान करके कि वो लोगों की सेवा कर सकें, लोगों के लिए वो कुछ कर सकें, ऐसे उनको अवसर प्रदान करने के लिए प्रोत्साहित किया। नेक्स्ट है थर्ड, एनवायरनमेंट अर्थात पर्यावरण, सोर्स स्रोत, इंस्टॉल्ड का मतलब लगाना, पॉल्यूशन प्रदूषण। Sun is the major source of energy, अर्थात सूर्य जो है वो एनर्जी का मेजर, मेजर माना सबसे बड़ा स्रोत है। Many solar panels are installed in villages and cities, अर्थात कई सोलर पैनल्स जो हैं विलेजेस में, गाँव में और शहरों में लगाए गए हैं। दिस रिड्यूसेस पॉल्यूशन, इससे प्रदूषण की मात्रा कम हो रही है, and helps to save the environment, और इससे हमारे पर्यावरण को सुरक्षित रखने में हमको काफ़ी मदद मिल रही है। नेक्स्ट है fourth, well read, strength, emerging और इंफॉर्मेशन। वेल रेड मतलब अच्छे पढ़े लिखे, स्ट्रेंथ माना हमारी ताकत, शक्ति, इमर्जिंग माना बढ़ना और नए नए उत्पन्न होना इस सेंस में भी, क्योंकि इंग्लिश में ऐसा होता है कि एक एक शब्द के दो दो तीन तीन मीनिंग होते हैं, तो हमें सेंटेंस के अकॉर्डिंग उसका मीनिंग लेना होता है। नेक्स्ट है वर्ड इंफॉर्मेशन अर्थात सूचना या जानकारी। A lot of new careers are emerging because of globalization, अर्थात वैश्वीकरण। ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या होता है? वैश्वीकरण। वैश्वीकरण की वजह से नए नए कैरियर्स उत्प-, नए नए मतलब बिजनेसेस, कैरियर्स लोगों के लिए, मतलब भविष्य में अपना भविष्य किस उसमें ले जाना है वो नए नए उत्पन्न हो रहे हैं। The youth are well read and they have a lot of information. The youth are well read, जो यूथ हैं, जवान जो टीनेज के बच्चे हैं वो क्या हैं, वेल रेड, अच्छे पढ़े लिखे हैं, and have a lot of information of every about everything, अर्थात उनको काफ़ी सारी चीज़ों की जानकारी भी है। This is their greatest strength, यही उनकी क्या है, सबसे बड़ी ताकत है, शक्ति है, जिसके आधार पे वो आगे बढ़ सकते हैं। Next question, realise, offer, squander और लैंड। रियलाइज माना महसूस करना, ऑफर किसी को ऑफर करना मतलब क्या कहते हैं हिंदी में ऑफर माना वैसे तो देने के हिसाब से, स्क्वेंडर वेस्ट करना, बिगाड़ना, लैंड माना देना, उधार देना। Do you realise how expensive this dress is, क्या तुम ये रियलाइज कर सकते हो, मतलब तुम समझ सकते हो कि ये ड्रेस कितनी महंगी है। How much discount does the shopkeeper offer, अर्थात वो दुकानदार आपको आ, कितना दे रहा है, ऑफर कर रहा है इसका डिस्काउंट। डिस्काउंट तो यहाँ पे ऑफर का मतलब क्या हुआ, देना। शॉपकीपर आपको कितना डिस्काउंट उस पर दे रहा है। You should not squander your money, आपको अपना पैसा वेस्ट नहीं करना चाहिए। And I will not lend you any money, और मैं तुमको कुछ पैसे उधार नहीं दूंगा, नहीं दूंगा, नहीं दूंगी। नेक्स्ट है लॉन्च्ड, चीप, इमर्ज्ड और benefit. This government will, launched का मतलब होता है नया कुछ स्कीम लॉन्च होती है कुछ भी। चीप सस्ता, इमर्ज का मतलब है आ, उभरना, और बेनिफिट माना फायदा। This government will provide cheap power to the villagers, villages. ये गवर्नमेंट जो है विलेजेस को, गांवों को सस्ता पावर देगी। प्रोवाइड माना देना, प्रदान करना, देना, सस, चीप माना सस्ता। This will benefit many poor people, इससे बहुत सारे गरीब लोगों को फायदा मिलेगा। One such scheme was launched by the prime minister, ऐसी एक नई स्कीम जो है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा लॉन्च की गई, मतलब सबके सामने लाई गई। As a result of this many new businessman businesses have emerged in the rural areas. हाँ, उसका परिणाम ये निकला कि कई नए नए व्यापार उद्योग धंधे जो हैं वो ग्रामीण क्षेत्रों में उभर कर आए, सामने आए, लोगों के सामने आए। अब आ रहा है next question, short notes. Short notes भी आपको पूरे लेसन जो आपने समझा है उसी के आधार पे ही लिखने होते हैं। तो जैसे फर्स्ट रेल शॉर्ट नोट है ताजनगर रेलवे स्टेशन, और इसके पॉइंट्स आपको दे रखे हैं कि लोगों को ताजनगर मतलब रेलवे स्टेशन की ज़रूरत क्यों थी, तो उसका आप जवाब देंगे। Why did the people want a railway station, मतलब रेलवे स्टेशन की ज़रूरत कैसे थी, क्या किस लिए थी। फिर what was the response of the railways, railways ने उनको क्या, ताजनगर के रेजिडेंट्स को क्या रेस्पॉन्स दिए। What did the villagers then do, उसके बाद उन्होंने क्या किया, फिर उन्होंने कितने पैसे इकट्ठे किए। फिर है when was the railway station built, और रेलवे स्टेशन कब बनकर तैयार हो गया। और जो ताजनगर के रेजिडेंट्स थे वो लास्ट में बहुत हैप्पी थे। तो इन सब जो ये पॉइंट्स दिए जाते हैं, इन सब क्वेश्चंस का आंसर दे दे के भी प्लस आपको जो और भी पूरे लेसन में से जो एक्सट्रैक्ट निकलता है कि ताजनगर रेलवे स्टेशन से रिलेटेड चीज़ें क्या थी, उनका वो आप जब लिखेंगे तो आपका एक शॉर्ट नोट तैयार हो जाता है। नेक्स्ट है MGP's efforts for solar power in Sitapur district, अर्थात मेरा गांव पावर्स, उसके सीतापुर डिस्ट्रिक्ट में सोलर पावर के लिए उनके क्या क्या एफर्ट्स थे, मतलब उन्होंने क्या किया। What has MGP done in the village, MGP ने गांव में क्या किया। What do the solar microgrids provide to the customers, solar microgrids ने कस्टमर को क्या प्रोवाइड किया था, क्या प्रोवाइड किया था। हम उसका आंसर एक सेकेंड के लिए सोचेंगे तो आएगा दिमाग में कि टू एलईडी लाइट्स हर घर को क्या दी थी, टू एलईडी लाइट्स और एक मोबाइल चार्जिंग पॉइंट, और बहुत सस्ती कीमत पर दी थी। एट what cost, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन वही है, एट what cost का मतलब किस कीमत पर, तो किस कीमत पर दी थी, twenty five rupees per week, it means hundred rupees per month. तो ऐसा सस्ता और नहीं हो सकता। तो एमजीपी ने बहुत एफर्ट्स लिए थे सीतापुर डिस्ट्रिक्ट में लोगों को, विलेजर्स को गांव, गांव में लाइट्स पहुंचाने के लिए। Why does the MGP team map the village, MGP team ने विलेज को क्यों, विलेज का मैप क्यों बनाया, क्योंकि उसकी वायरिंग इस तरह से की जा सके कि हर घर को उससे कनेक्ट किया जा सके कि हर घर को लाइट मिल सके। तो मैप तैयार करना पड़ेगा। प्लस ऐसे घरों को चुना था जिनके घरों की छतें क्या थी, पक्की थी। What are the benefits of solar power, last question है इसका कि सोलर पावर के बेनिफिट्स क्या हैं। ये भी हमने पढ़ा कि इससे क्या हो रहे थे, बिजनेसेस बढ़े, लोग रात को बैठ के काम कर रहे थे, लेडीज लाइट में बहुत खुश थी, प्लस बच्चे भी स्टडीज़ में आगे बढ़े। और सोलर पावर का मेन सोलर पावर जो है, पावर से तो खुश थे, लेकिन सोलर पावर के क्या फ़ायदे थे, एनवायरनमेंट में किसी प्रकार का पॉल्यूशन नहीं था, घरों में भी किसी प्रकार का कोई पॉल्यूशन नहीं था। तो इस तरह से ये हमारे दो शॉर्ट नोट हो गए। नेक्स्ट है बेनिफिट्स ऑफ सोलर पावर, फिर से वही अभी अभी जो लास्ट में हमने रिपीट किया कि पॉल्यूशन नहीं था, चीप था एक तो सोलर पावर, ये इसके जो फ़ायदे हैं वो क्या था, सबसे cheap smokeless source of light, इसका मतलब स्मोकलेस माना धुआं रहित, इसमें किसी प्रकार का कोई पॉल्यूशन नहीं था, कस्टमर की हेल्थ पे भी कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा था, सेव्स एनवायरनमेंट माना पर्यावरण को भी बचा रहा था, सुरक्षित कर रहा था, नो पॉल्यूशन कोई प्रदूषण नहीं, न्यू बिजनेसेस, इस सोलर पावर से क्या हुआ, नए नए बिजनेसेस लोगों ने स्टार्ट किए, enjoy cooking and eating in light, अभी लास्ट उसमें भी हमने यही किया था कि बच्चे जो हैं लाइट में पढ़ रहे थे, लेडीज़ जो स्त्रियाँ थी वहाँ की वो क्या कर रही थी, कुकिंग और ईटिंग लाइट में, मतलब खाना बनाना और खाना उनको बड़ा अच्छा लग रहा था। चिल्ड्रन स्टडी मोर, बच्चे और ज़्यादा पढ़ाई में टाइम देने लगे थे। लास्ट हमारा है short note Palakkad district library, Palakkad की डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरी। पहले तो है व्हेन इट वॉज एस्टेब्लिश्ड, इसका, इसकी स्थापना कब हुई। सेंटर ऑफ नॉलेज, ये लाइब्रेरी जो है वो क्या थी, नॉलेज का सेंटर थी, मतलब नॉलेज, विजडम, इंफॉर्मेशन, इन सब का सेंटर थी। हमने पढ़ा ही है लेसन में सारा। ये शॉर्ट नोट जो आता है ये लेसन में जो आपने पढ़ा है वो सारे हैं, सिर्फ आपको पॉइंट्स दे दिए हैं कि पॉइंट्स के आधार पे आप आगे उनका आंसर देते देते आप शॉर्ट नोट तैयार कर सको। तो ये आपको सिर्फ जैसे आपने बाकी के तीन किए, ये, ये जो फोर्थ है वो भी इसी तरह से होगा। उसके बाद आता है rewrite the paragraph correcting the underline words. ये हमारा ग्रामर पोर्शन है। इसमें देखो तीन आपको मिस्टेक्स दे रखी हैं, अंडरलाइन कर रखे हैं, वो एरर है। एरर का मतलब होता है मिस्टेक्स। करेक्ट करते करते हुए अंडरलाइन किए हुए शब्दों को सही करते हुए फिर से लिखो। Once a ma-, man went to the lawyer and told him that he had borrowing 10,000 rupees from a money lender but was not able to pay nothing. Once जब आता है, वंस की मतलब एक बार, हम कोई भी स्टोरी भी बताते हैं तो हमेशा बोलते हैं ना एक बार ऐसा होता था, एक बार ऐसा हुआ था, तो एक बार के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, वंस यूज़ करते हैं, लेकिन उसकी स्पेलिंग अलग होती है। क्या होती है, ओ एन सी ई। और आंसर में आपको नीचे लिखा हुआ भी है, आप वो आंसर देख लें कि एक आदमी लॉयर के पास गया और लॉयर माना वकील के पास गया और उसने जाकर क्या किया, ही हैड बोरोइंग नहीं होता, हैड के साथ हमेशा क्या आएगा, बोरोड, सेकंड फॉर्म। तो he had borrowed ten thousand rupees, उसने उस वकील से दस हज़ार रुपये लिए। फ्रॉम टोल्ड, वकील के पास गया और उसने ये बताया कि he had borrowed ten thousand rupees from a money lender, कि उसने एक बार मनी लेंडर माना पैसे देने वाले से दस हज़ार रुपये लिए, but was not able to pay nothing, लेकिन वो नथिंग नहीं आता कभी भी, टू पे एनीथिंग। तो नथिंग की जगह हम क्या यूज़ करेंगे, एनीथिंग, कि वो कुछ भी चुकाने में, मतलब थोड़ा बहुत भी चुकाने में वो समर्थ नहीं था। ये बात जाकर उसने लॉयर को बताई। तो ये तीनों वर्ड्स चेंज हुए, ग्रामेटिकल मिस्टेक है, इसको हम करेक्ट करके सेंटेंसेस फिर से लिखेंगे।
उसके बाद है complete the sentences using the functions given in the brackets. ये फंक्शंस भी आपने नाइन्थ में किए हैं, लगभग सब हो चुके हैं, वही रिपीट हो रहे हैं और उन्हीं का ही रिवीजन हो रहा है। जैसे फर्स्ट वाला जो दे रखा है लैंग्वेज फंक्शंस कहते हैं इनको हम। फर्स्ट है द वेडिंग रिसेप्शन। अब इस सेंटेंस को कंप्लीट करना है, कैसे कंप्लीट करना है हमको, ब्रैकेट में दे रखा है स्पेसिफाइंग टाइम, अर्थात टाइम स्पेसिफाई करते हुए हमको बाकी का सेंटेंस, हमको कुछ भी इसमें कुछ फिक्स नहीं है कि यही सेंटेंस आएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने आपको बताया the wedding reception was held from 8 P M to 10 P M, कि वेडिंग रिसेप्शन जो था वो 8 बजे से लेके रात को 8 बजे से लेके 10 बजे तक चला। लेकिन इसमें आप आ, कुछ और भी आपको ये जो सेंटेंसेस मैंने बताया कि was held from 8 P M to, ज़रूरी नहीं है कि 8 और 10 ही आए, ये टाइम आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन टाइम आना चाहिए। ये समझ में आया? या इन द इवनिंग लिख सकते हो, लेट इवनिंग, इवनिंग भी क्या बता रहा है, जो वर्ड है वो क्या बता रहा है, टाइम ही बता रहा है, तो टाइम आना चाहिए, मेन स्पेसिफाई हमको टाइम करना है, इसीलिए इस तरह का सेंटेंस डालना है जिससे हमारा मतलब सेंटेंस कंप्लीट भी हो जाए और जो हमारा ब्रैकेट में दे रखा है वो भी स्पेसिफाई हो जाए। नेक्स्ट है द लाइब्रेरी इज, अब इस पे दे रखा है स्पेसिफाइंग लोकेशन, लोकेशन का मतलब क्या होता है, प्लेस, स्थान। तो ये जैसे मैंने आपको लिखा है आंसर में the library is in the main market, location मतलब क्या होता है, स्थान। तो मैंने आपको जो सेंटेंस बताया उसमें क्या हो रहा है, the library is in the main market माना लाइब्रेरी मेन मार्केट में है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने आपको बताया वही हो, आप अपनी मर्जी से भी और भी इसमें सेंटेंसेस ऐड करके इसको कंप्लीट कर सकते हैं। जैसे the library is near the temple, the library is behind the park, कुछ भी है ना, नियर, बिहाइंड, आसपास, जो भी ऐसे जो वर्ड्स हैं प्रपोजिशंस यूज करके हम सेंटेंस कंप्लीट कर सकते हैं। नेक्स्ट है Mohan has rented a house, Mohan ने एक घर रेंट पे लिया है। अब इसमें भी देखो क्या किया है, स्पेसिफाइंग लोकेशन, फिर से स्थान बताना है तो स्थान हम कुछ भी बता सकते हैं। Mohan has rented a house at C G road, C G road, M G road, highway, कुछ भी आप लिख सकते हो। हाईवे पे भी कोई location, in two B, in four, four A, कुछ भी जो भी आप चाहो, लेकिन लोकेशन आना चाहिए। लोकेशन माना स्थान, विशेष एक स्थान हमें बताना है। नेक्स्ट है I met विनय। अब फिर से इसमें टाइम, इसमें टाइम और लोकेशन ही है लैंग्वेज फंक्शन में। तो I met Vinay specifying time, अब मैं विनय से मिला, मैं विनय से कल शाम को मिला, मैं विनय से कल सुबह मिला, है ना, मैं विनय से पाँच बजे मिला, सात बजे मिला, जो आप चाहो वो भर सकते हो। तो I met, ये एग्जाम्पल है मेरा, I met Vinay yesterday at five P M.
अब ये है complete the dialogue selecting the correct responses based on the functions given in the brackets. इसमें है कि कंप्लीट द डायलॉग, डायलॉग को कंप्लीट करो। इसमें जय और शॉपकीपर दो बात कर रहे हैं। जय बोल रहा है excuse me, can you, can you tell me where the post office is. Jay बोल रहा है शॉपकीपर को कि मुझे आप बता सकते हैं कि पोस्ट ऑफिस कहाँ पर है। तो शॉपकीपर जो जवाब दे रहा है वो क्या बताएगा, कहाँ पर है, माना कोई स्थान का नाम ही बताएगा ना कि इस जगह पर है, इसके पास है, आगे है, पीछे है, जो भी ऐसा लोकेशन ही बताएगा। तो जो चार एमसीक्यूज दे रखे हैं, इसमें ऑप्शंस दे रखे हैं, इन ऑप्शंस में ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो आपको लोकेशन बता रहा है। I do not know the place, मेरे को जगह का पता नहीं है। It is 1 kilometre away, ये 1 किलोमीटर दूर है। It is right opposite the clock tower, इसका मतलब ये क्लॉक टावर के बिल्कुल अपोजिट है। क्या है? Post office. तो ये क्या हुआ, क्लॉक टावर जो क्या हुआ, एक लोकेशन है। आ गया समझ में? तो ये थर्ड जो है सी, इसका राइट आंसर होगा। और लास्ट में जो दे रखा है let me check the map, मुझे मैप चेक करने दो फिर मैं बताता हूँ, तो ये कोई इसमें कोई लोकेशन नहीं आ रही है, समझ गए। नेक्स्ट है Neeta, how long will it, will it take to reach the station. Neeta father से पूछ रही है कि स्टेशन पहुंचने में कितना समय लगेगा। फादर जवाब दे रहे हैं स्पेसिफाइंग टाइम, टाइम ही बताएंगे ना कितना समय लगेगा, मतलब आधा घंटा, 1 घंटा, 10 मिनट, 5 मिनट, ऐसा ही समय बताएंगे। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो आपको क्लियर आंसर दे रहा है टाइम बताते हुए? फर्स्ट वाला ही आंसर है हमारा 10 मिनट्स, तो यही राइट आंसर है। नेक्स्ट है question, match the sentences with the correct functions. नीचे दिए गए सेंटेंसेस को करेक्ट फंक्शन से जोड़ो। अभी अभी हमने फंक्शन वाला क्वेश्चन किया था, अब फिर से इसमें दो सेंटेंस दे दिए और दोनों में एक में लोकेशन एक में टाइम सामने लिख दिया है, लेकिन क्या वो दोनों सही हैं? तो हम ऐसा कैसा रहने देंगे, अगर गलत हैं तो इनको हम एरो के थ्रू स्पेसिफाई करेंगे कि कौन सा आंसर राइट है, किसके साथ जुड़ना चाहिए। The party was held last evening, party जो है वो कल शाम को हुई थी, तो ये क्या बता रहा है, लोकेशन बता रहा है कि टाइम बता रहा है? तो ये हमको लास्ट इवनिंग, मैंने आपको एग्जांपल देके समझाया भी था कि इवनिंग वर्ड जो है वो हमको क्या बता रहा है, टाइम स्पेसिफाई कर रहा है, तो इसीलिए फर्स्ट के साथ क्या जुड़ेगा, बी। और सेकंड जो है Mahesh works in the city post office, Mahesh जो है सिटी पोस्ट ऑफिस में काम करता है, तो सिटी पोस्ट ऑफिस क्या है, लोकेशन, इसीलिए इसके साथ क्या जुड़ जाएगा, स्पेसिफाइंग लोकेशन। फर्स्ट का आंसर बी, सेकंड का आंसर ए।
अब लास्ट जो लगभग क्वेश्चन है, draft an email on behalf of Gaurav Pandya to his uncle at pandyas four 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 at the rate Gmail dot com thanking him for a birthday gift. इसमें ईमेल में हमको क्या करना होता है, आपने नाइन्थ में भी ईमेल राइटिंग सीखा था। ईमेल में हमको क्या करना है कि गौरव पंड्या की तरफ से ईमेल जा रहा है किसको, उनके अंकल को, कि आपने मुझे बर्थडे गिफ्ट भेजा उसके लिए आपको बहुत बहुत thanks. तो आप ईमेल लिख रहे हो तो आप गौरव पंड्या बनकर या गौरव पंड्या अपने आप को समझकर उसकी तरफ से, बिहाफ का मतलब होता है उसकी तरफ से आप ईमेल तैयार कर रहे हो। तो हमेशा जो, जब लिखा जाता है ईमेल जिसको भेजा जाता है उसमें हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले क्या आता है, टू। टू और स्टार्ट कैसे करेंगे, जिसमें जो दे रखी है एड्रेस, जिसको भेजनी है ईमेल हमें वो एड्रेस दे रखी है at Pandyas four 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 at the rate Gmail dot com. तो वो to Pandyas four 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 at the rate Gmail dot com वो हम लिखेंगे। उसके बाद उसमें हमने क्या लिखा, हमको लिख के ईमेल किसके लिए भेज रहे हैं हम, उसका विषय क्या है, थैंकिंग है ना, thanking him for a birthday gift. तो सब्जेक्ट में हम क्या लिखेंगे, thanks for your birthday gift, है ना। और उसके बाद हम जैसे लेटर में लैंग्वेज लिखते हैं, लेकिन लेटर हमारा क्या होता है, बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। ईमेल का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल, है ना, जो हम इलेक्ट्रॉनिक मतलब बिजली के माध्यम से हम संदेश कोई भेजना चाहते हैं। आपको पता भी है, लास्ट ईयर आपको मैंने सारा सिखाया भी है। तो ये अब अब अंकल को आप लिख रहे हो कि आपने how sweet of you to think of me on my birthday, आप कितने अच्छे हैं कि आपने मेरे बर्थडे पे मुझे याद किया। Your wonderful gift is welcome and still more welcome are your loving wishes. आपकी जो वंडर गिफ्ट है बहुत वंडरफुल भी है, बहुत अच्छी भी है, मुझे पसंद आई। और यहाँ तक, और इसके अलावा आपकी जो लवली विशेज़ हैं वो, वो भी मुझे बहुत, आपने जो भेजी है वो मुझे बहुत अच्छा लगा। The calculator is really very nice with all the scientific operations that I need. ये कैलकुलेटर बहुत ही अच्छा है और इसमें जो वैज्ञानिक तरीके से जो काम आ रहा है मुझे, जिसकी मुझे वास्तव में बहुत ज़रूरत थी। अब इसमें देखो हम ज़रूरी नहीं है कि कैलकुलेटर ही लिखें, हो सकता है आपके अंकल ने आपको कोई वॉच भेजी है, है ना, तो आप उस कैलकुलेटर की जगह क्या लिख सकते हो? आपके ज़रूरत की कोई चीज़ भेजी है और आपको वास्तव में उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी तो आपको कितनी खुशी होगी कि मेरे को ये चाहिए थी और मुझे वही चीज़ मिली, तो मेरे अंकल को कहाँ से पता चला कि मुझे इसी चीज़ की ज़रूरत थी, तो आपकी खुशी क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी। तो आपको उनके लिए बहुत मतलब एक आप उनके आभारी रहेंगे, थैंकफुल रहेंगे। तो देखो जैसे कैलकुलेटर की जगह हम वर्ड और भी चेंज कर सकते हैं, है ना। Calculator is very nice with all the scientific operation that I need. In fact I was thinking of buying one like this myself. वास्तव में मैं ऐसा ही कैलकुलेटर अपने लिए ख़रीदने का सोच रहा था या सोच रही थी। जिसने ईमेल भेजा है वो मेल फीमेल हो सकता है। It makes my work so quick and easy and accurate too. इससे मेरा काम बहुत आसान भी हो गया है, इजी जल्दी भी हो गया है और एक्यूरेट, एक्यूरेट माना बिल्कुल perfect. My friends admire this beautiful piece. मेरे फ्रेंड्स ने भी मेरी इस गिफ्ट की बहुत तारीफ़ करी, बहुत खुश हुए। But really it is very kind of you to give me such an expensive gift. कि आपके, आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरे को इतनी महंगी गिफ्ट भेजी है। However I am grateful to you for it. मैं बहुत आभारी हूँ उसके लिए आपकी। And accept it with great joy. और मैं आपकी ये गिफ्ट बहुत दिल से स्वीकार करती हूँ। I thank you for your good wishes. मैं आपकी गुड विशेज़ के लिए, आपने जो गुड विशेज़ दी है मुझे, उसके लिए भी मैं आपकी बहुत बहुत थैंकफुल हूँ। अफेक्शनेटली योर्स गौरव। अब आपको यहाँ पे अपना नाम नहीं लिखना है, ये चीज़ें ध्यान रखने की होती हैं लेटर में, मेल में, कि आप गौरव पंड्या की तरफ से ये मेल भेज रहे हो तो आपको नीचे गौरव ही लिखना पड़ेगा, है ना। तो अफेक्शनेटली योर्स गौरव, मतलब आपका प्रिय गौरव। तो यहाँ पे ये लेसन ख़त्म होता है। मुझे आशा है कि आप जल्दी ही वर्कबुक परचेज करके और अपना ये कंप्लीट कर लेंगे फर्स्ट लेसन, और ऐसे ही हम अभी आगे बढ़ते रहेंगे। जब तक हमारे स्कूल्स खुल नहीं जाते तब तक हम यही ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स के थ्रू ही आगे बढ़ेंगे और उसके बाद हमारा नेक्स्ट लेसन शुरू होगा और फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you.